हेलो एवरिवन एक बार फिर से स्वागत करता हूँ मैं राहुल गौतम आपका मैगनेट विंस के हिंदी मीडियम चैनल पर जहां पर मिलती है आपको निसलुक सिक्छा इसी कड़ी में आज मैं आपको लेके आया हूँ जो हम चैप्टर नमर वन पढ़ रहे हैं परीचय इंट समस्टी अर्थसास्त्र और वेस्टी अर्थसास्त्र आपस में एक दूसरे के ऊपर किस परकार से निर्भर करती हैं किस परकार ये दोनों को एक साथ हमें अध्यन करना पड़ता है तो ये सारी चर्चाएं आज के वीडियो में हम करने वाले हैं इसलिए बने रहेगा मेरे स और सुरू करते हम आज का वीडियो तो सबसे पहले हम जानेंगे समस्टी अर्थसास्त्र होता क्या है जैसा कि हमने पढ़ा था वेस्टी अर्थसास्त्र जो है वो ब्यक्तिगत एकाईयों का अध्यन करता है वहीं पे समस्टी अर्थसास्त्र जैसा कि ये इसका नाम हमें होगी तो देखते हैं किया लिखा हुआ है समस्ट्री अरथसास्त्रि इसका दूसरे नाम क्या है ब्यापक अरथसास्त्रि के वह साखा है जो किसी एक एकाई का नहीं अपितू सभी एकाईयों या सम्रग के आर्थिक वैभार का अध्यन करती है दूसरे सब्दों में समस्ट्री अर्थिसास्त्र में सामोहिक दसाओं का अध्यन किया जाता है इसे सामोहिक अर्थिसास्त्र भी कहा जाता है तो देखें, यहाँ पे हमें तीन नाम मिल जाते हैं, समस्टी अर्थिसास्त्र की, पहला हो तो हो गया समस्टी अर्थिसास्त्र, दूसरा हो गया व्यापक अर्थिसास्त्र, यह जो चीजे होती हैं, आपके MSQ Q Qushion के लिए important हो जाती हैं, और हमारे पास तीसा नाम क्या हो गय किया जाता है जैसे कि मैं individual aggregate की बात कहां पर कर रहा था वेस्टेट से सास्त में और यहां पर मैं सामोहिक जो एकाईया है मेरे पास उनके बारे में बात करूँगा उधारन के लिए हम इसको ऐसे समझ सकते हैं यदि मैं किसी एक बेक्ति की एक उपभुगता की मांग को निकालना चाहता हूं एक उपभुगता की मांग के बैभार को समझना चाहता हूं तो मेरे पास माल लेता हूं Mr. X है और मैं देखता हूँ कि Mr. X का जो pattern है खर्ज करने का कि जब किसी बस्तू की जो कीमत है यहां पर हम price ले लेते हैं और यहां पर हम ले लेते हैं demand यहां पर price ले लेते हैं और यहां पर demand जब किसी बस्तू की कीमत जो है वो एक रुपए होती है तो वो 5 एकाईया यहां प पांच होने पर वो एक काई की मांग करते हैं तो यह किसका पैटन है Mr. X का पैटन है अब यहां पर मैं देखता हूं Mr. Y तो Mr. Y की demand pattern देख लेते हैं कैसा है वह एक रुपए जब कीमत होती है तो 6 commodity की demand करते हैं और जैसा ही 2 होती है तो वह आपकी 5 करते हैं फिर 4 3 और 2 इस परकार करते हैं अब जब मैं इन दोनों की मांग को plus कर दूंगा दोनों को plus कर देता हूं तो मेरे पास क्या आ जाएगी बा 2 रुपए पे 9, 7, 5 और उसके बाद हो जाएगी 3 ठीक है जी तो अभी ये बनी market demand अभी क्या बनी ये market demand और ये किस के लिए कर रहा था मैं ये कर रहा था मैं commodity A के लिए किस के लिए कर रहा था ये मैं commodity A के लिए ठीक है जी फार एक्जामपल ये किस के लिए किया मैंने commodity A के लिए अभी तक कि ये installation जो है वो वेस्टि अटिशास का हिस्सा है लेकिन जैसे ही मैं commodity B का भी अदियन करूँगा इसी परकार और अर्थवस्ता में जितने भी कस्टुमर हैं उन सभी की मांग को प्लस कर दूँगा तो मेरी बन जाती है aggregate demand समरग मांग बन जाती है इस पिरकार के जो बिसे होते हैं वह हम समस्ट्री अर्थसास्त्र में अध्यन करते हैं बाठ ठीक है जी समझ में आई चलिए आंगे बढ़ेंगे और देखेंगे कि क्या है हमारे पास इस पिरकार समस्ट्री या व्रध अर्थसास का संबंध एक ब्यक्ती से नहीं अपिती ब्यक्तूं के समूचे समूँ से है एक परिवार से नहीं अपिती सभी परिवारों से है एक फर्म से नहीं अपिती सभी फर्म सो है उद्योगों से है नहीं अपिती अर्थवस्ता की समूची उद्योगिक संडचना से होता है विविन अर्थ सास्तियों ने समस्ट्री अर्थ सास्त को निम्न प्रकाद परिवासित किया है तो देखते हैं अर्थ सास्त्री क्या बोलते हैं प्रोफेसर बॉल्डिंग है यहां पर हमारे पास और वो बोल रहे हैं समस्ट्री अर्थ सास्त्र में बैक्तिगत मात्राओं का अ किया जाता है इसका सम्मंध बैक्तिगत डाय से नहीं होता है below कि मृत सदर से नहीं अपी तू राश्टिय उस पादन से होता है तो जिस प्रकार मैंने अभी आको बताया था कि हम यदी सम्रग मांग को निकालना चाहेंगे तो सभी कस्टूमर की सभी प्रकार की बस्तूँ एवं से वहाँ की demand को plus कर दिए जाएगा बैसे यहां पर क्या लिखा हुआ है कि sir यहां पर बैक्तिकत आय से नहीं राष्ट्री आय से निकला जाएगा तो बैक्तिकत आय अब राष्ट्री आय निकालने के लिए मैं मिस्टर एक्स की इंडिविजल आय प्लस मिस्टर बाय की इंडिविजल आय प्लस मिस्टर जैड की इंडिविजल आय और जितने भी लोग मेरे देश में निवास कर सकते हैं उन सब की इंडिविजल income को हम क्या करेंगे add on करते हैं तो हमारे पास क्या बन जाती है national income बन जाती है इस परकार के समरगों का बिस्तिलेशन जो है वो वेस्टी अर्थिसास के अंतरगत किया जाएगा ठीक है जी प्रोफेसर सुल्जे समस्टी अर्थिसास का मुक्यंद्र रास्टी आय का बिस्तिलेशन करता है ठीक है तो जब मैं आपको समस्टी अर्थिसास पढ़ाऊंगा उस समय आपको बताऊंगा कि कैसे समस्टी अर्थिसास में रास्ट्य आय की गढ़ना की जाती है क्योंकि ये उसका conclusion point होता है समस्ट्य अर्थिसास पढ़ने का तात्वर ये है कि हमें आय को निर्धारिद करना होता जिस परकार वेस्ट्य अर्थिसास को पढ़ने का conclusion ये मतलब ये होता है कि हमें price को निर्धारित करना होगा price theory end chapter में मैं आपको price theory पढ़ाऊंगा ठीक है जी चलिए अब इसके बात chamberlain आते हैं और chamberlain का मानना है कि समस्ट्री अर्थसास्त्र कुल संबंदों का अध्यन है ठीक है जी तो अभी कोई भी अर्थसास्त्री line से हट के बात नहीं करता है सभी एक ही line में बात कर रहा है कोई उसको कुल बोल रहा है कोई उसको योग बोल रहा है कोई उसको समर्ग बोल रहा है अभी तक फिर आते हैं gardener एकले समस्ट्री अर्थिसास्त्र आर्थिक विस्यों पे समस्ट्री रूप में विचार करता है इसका संबंध आर्थिक जीवन के कुल आयमों से होता है यह बैक्तिकत अंगों के कार संचालन या पहचान या विस्तार की अपेक्छा आर्थिक अनुवाव के हाती के कुल आकार और संचालन का अध्रियन करता अन्ही सबदों में यεια कहा जा सकता है कि किसी जंगल की प्रकृति का अध्रियन करता है ना कि उन पेड़ों की जिनसे वह जंगल बना है क्या बढ़िया जबर्दस एक्सांपल दिया है समस्ट्री अर्थसास जंगल में पेड़ों की अध्यन नहीं कर रहा है, वो जंगल का अध्यन कर रहा होता है, जिससे मिलके वो बना होता है, ठीक है जी, तो ये थी कुछ अर्थसास्त्रियों का मत समस्ट्री अर्थसास के बारे में, इस प्रकार समस्ट्री अर्थसास्त्र में संपून अर्थवस्ता का कुल आये का निर्धारन कुल रोजगार का निर्धारन कुल वचत कुल बनियोग कुल उपभोग मूल इस्तर अब यहां पर मूल इस्तर मतला सामाने मूल इस्तर बैक्तिकत मूल इस्तर की बात नहीं हो रही नियोजन अंतररास्टे बैपार बैपार चक्र मुद्रा प्रसार मुद् समस्टी अर्थसास पढ़ रहे होंगे ठीक है तो कुल लाएक बनेगा रोजगार एक बनेगा बच्चत बनियोग उपभोग यह सब किसाब हमारे एक टॉपिक यह चैप्टर बनते जाएंगे यह समस्टी अर्थसास की विसेवस्तू है साम कह सकते हैं ठीक है तो चलिए देख ब्रीफ समझते हैं जीडीपी क्या होती है जीडीपी से आसे हमारा होता है यह इसको हम रास्टे उत्पादी बोलते हैं नैस्टनल डॉमस्टिक पड़क्शन एंडीपी बोलते हैं ग्रॉस डॉमस्टिक पड़क्शन बोलते हैं तो इसके तरह मतलब आठ नाम होते हैं समाल के दौरान कितनी बस्तूं एवं सेवाओं का उतपादन हुआ है इन सब का योग जो होता है वही GDP कहलाता है तो सीधा सीधा GDP का मतलब होता है आपकी उतपादन चमता से आपकी उतपादकता से कि आप कितने productive हैं आपने क्या productivity की है इस बात की जानकरी इस बात की गर्णा जो है वो हम GDP के अंतरगत करते हैं और जब GDP को ये क्योंकि बस्तुएं एवं सेवाएं जो हैं वो अभी हमने मातरात्रम गुरूप में रही है मतलब अभी हमने उनकी संख्या पहचानी कि कितनी बस्तुएं एवं सेवाएं बनी हैं जब इसको हम इसको मूल से गुणा कर देंगे जब हम इसको प्राइस से multiply कर देंगे तो हमारे पास क्या आजाती है national income आ जाती है रास्टिया आए आजाती है तो जितनी बस्तूं एवं सेवां आपने निर्मित किये उसको मल्टीप्राय कर दीजिए प्राइस से तो आपको पास क्या आजाएगा जो की कच्छा बारवी का सेलेवस हो चुका है आपका ठीक है फिर है दूसरा मुद्टरा का वाह मूल से क्या समबंद है कि सर हम जो रुपए है उसकी वैल्यू इन टर्म्स ओफ बिदेसी मुद्रा की बात हम कर रहे हैं वो कितना खरीज सकते हैं हम जैसे कि अभी के लिए हम मानें तो हमें एक डॉलर खरीदने के लिए ठीक है जी तक्रीवन 80 रुपए जो है तक्रीवन 80 रुपए जो है वो खर्च करने होते हैं ठीक है तो अब इसमें क् होता उतार चड़ा हो भी हमें देखने को मिल सकते हैं तो एक डॉलर हो सकता है कि हमें कभी 85 आइनर में भी मिल सकता है तो इसका वह मूली का निर्दारन जो है वो क्योंकि यह भी प्रड़क्टिविटी से लिंक करता है आप जितने ज्यादा प्रड़क्टिव होंगे आपक करणसी की डिमान्ड होने से आपकी value appreciation होगा आपकी करणसी की तो यह क्योंकि एटी से इटी फइफाइब झारे था ह्ना सामान्य मूलिसतर जैसे वेस्टियर से सास्त में हम individual price, individual demand और individual supply से जो कीमत का निर्धारन करते हैं उसी प्रकार यहाँ पे aggregate demand समरग मांग और aggregate supply इन दोनों के माध्यम से हम बाजार में कीमतों का इस्तर की पहचान करते हैं जब हमारी economy में aggregate demand यदी ज़्यादा है और aggregate supply कम है तो demand ज़्यादा होने से जो हमारा price level है सामाने तब क्या रहेगा ज्यादा होने वाला है क्योंकि मांग करने वाले लोग अधिक हैं और supply करने वाले लोग कम है इसलिए प्राइस जनरल जो प्राइस लेवल है वो उपर रहेगा इसी इस्तिति को हम क्या बोलते हैं मुद्रा स्वीति जो हमारा next इसमें आएगा मुद्रा का प्रसार इसी के अंदर topic कलब हो जाएगा कि सर मांग करने वाले लोग कम है तो supply करने वाले लोग ज्यादा है तो कीमेत जो है वो क्या हो जाएंगी नीचे आजाएंगी तो इसको हम बोलते हैं मुद्रा की अवनिती होती है मतलब यहाँ परойस जो है sewół वह प्रसाइण नहीं हो रहा है कि ihan डिफ्रेशन उसको हम कहते हैं और तीसरी इस्तिती होती है जो आदर से संतुलन की बात करते हैं कि जितने लोग मांग रहे हैं उतने ही लोग supplier हमारे पास उपलब दें तो ये इस्तिती बहुत अच्छी इस्तिती माने जाती है और इसी को हम बोलते हैं संतुलन तो अर्थवस्ता में संतुलन जो होता है ये प्राप्त करना हमारा समस्टी अर्थवस्ता में प्राप्त करना ही उद्देश होता है कि हमारी अर्थवस्ता संतुलित अर्थवस्ता र आपने कंजम्शन से ज़्यादा यदि income earn किया है तो क्या करेंगे आप उसको save करेंगे और save करने से पैसे की value कम होती है तो क्या करेंगा आप उसको invest करेंगे तो invest करने से economy में क्या फायदे होते हैं savings economy के लिए कैसे important है उसकी चर्चा यहाँ पर की जाती है है तो छोटे से example से समझेंगे यदि आप economy में 100 रुपए invest करते हैं ठीक है जी आपने economy में क्या किया 100 रुपए invest किया अब यह 100 रुपए जब आपने invest किया तो यह 100 रुपए किसी ना किसी व हुआ होगा माल लेते हैं उसने अपना income का 90 रुपसेंट वह खरकार देगा तो 90 रुपए फिर से खरचा किया किourd行 college उसी परकार फिर ये बेक्ती ने 90 रुपए में से अपनी 90% इंकम फिर से खर्च कर दिया तो 81 रुपिस फिर से किसी ने किसी बेक्ती की इंकम हुआ होगा इस परकार यदि एकनॉमी में इंकम इंवेस्टमेंट वढ़ता है तो इंकम जो है वो मल्टीप्लाय करती है इस कॉंस जो आएगा वो टॉपिक है बैपार का सेस एवं भुक्तान संतुलन तो बैलेंस आप पैमेंट की बात चल रही है बैलेंस आप पैमेंट क्या होता है कि सर अब हमें क्या करना होता है कि अपने देश की अर्थवस्ता को चलाने के लिए कुछ बस्तूं एवं सेवां का आयात कर करना होता है क्योंकि हमारे पास हम उसका production कम कर रहे हैं उसकी पूर्ती तो करना पड़ेगा क्योंकि बाजार में मांग है या उपभोग करना जरूरी है तो आयात करते हैं दूसरी और कुछ बस्तू हैं हम वो कुछ बस्तू हैं एवं सेवाओं का निर्मान अधिक मात्रा में क हमारे पास दो इस्तिती हो सकती है क्या या तो हमारा इंपोर्ट है वो ज्यादा रहेगा ठीक है इंपोर्ट इस ग्रेटर देन एक्सपोर्ट हो जाएगा या दूसरी स्तिती होगी एक्सपोर्ट इस ग्रेटर देन इंपोर्ट या तीसरी स्तिती हो सकती है कि सर एक्सपोर् तो ये तो सामानेता नहीं होती है क्योंकि कालपनिक इस्तितियां है ये इस्तितियां नहीं होती है तो इंपोर्ट यदि हमारे पास ज्यादा है और एक्सपोर्ट कम है तो हमारा जो बैलेंस ऑप पैमेंट है उस पर निगेटिव इंपक्ट पड़ेगा क्योंकि हमें ज्याद of payment के लिए favorable conditions कहा जाएगा बाट ठीक है जी अंत में क्या है हमारे पास रोजगार एवं आर्थिक विकास तो रोजगार एवं आर्थिक विकास किस से connected होते हैं आपके रास्टिया एवं उत्पात से यदि आपके पास productivity अच्छी है ज्यादा production कर रहे हैं आप तो आप ज्यादा लोगों को रोजगार दे सकेंगी ठीक है जी और जूसी बात क्या है ज्यादा production करने से आपका आर्थिक विकास भी होगा क्योंकि बस्तूओं एवं सेवाओं की उपलब्धता जो है वह अर्थिवस्ता में बढ़ने बाली है ठीक है जी तो यह समस्ट्री अर्थिसास की बिसेश्तू है यह topics हम समस्ट्री अर्थिसास के अंतरगत पढ़ते हैं ठीक है ज समस्ट्री अर्थिसास में रास्ट्री आये वब्विस्विस्तरी है आर्थिक समस्याओं का हल ढूना जाता है सूक चिंचरों का महत्व नहीं दिया जाता तो समस्ट्री अर्थिसास में कैसे हल ढूना जाएगा तो देखिए समस्ट्री अर्थिसास की समस्या क्या है और हमारी जो मुद्रा का बाह मूल है मुद्रा का ए जो मूल है वह श्टैवल नहीं है उसमें बहुत ज़्यादा फ्लेक्शेशन आ नहीं यह समस्यां जो है वो समस्टी अर्थसास की अब इन समस्याओं का समधान समस्ट कीसे दूढ़ेगा तो बेरोजगारी महिंगाई वी लिन्स ओपने में और यह सब मुद्रा बनने से महंगाई कम क्यों हो जाए कि मार्केट में डिमांड थी लेकिन सप्लाय कम थी लेकिन आपने बढ़ा दिया तो देमांड के वराबा जाएंगे तो कीमित नीची आ जाएगी बैलेंस औप में क्यूंकि आप आए ज्यादा कर रहे थे आयात कम हो जाएगा में मिलता है और productivity उत्पादक्ता बहुत महत्पून चीज है इस बात को हमेशा ध्यान रखिए गया अर्थिसास्त्र में अगर आपको समझना है तो उत्पादक्ता और संसाधनों का अनिकूलतम उप्योग दो बातें अगर आपने समझ ली तो पूरी अर्थिसास्त्र और अर् समस्ट्र अर्थिसास ज्यादा उप्लब्द करता है क्योंकि वहां पर productivity को इनहांस करने के लिए या इन समस्याओं से निपटने के लिए हमारे पास संसाधन या तरीके उप्लब्द होते हैं ठीक है जी चलिए अब बढ़ेंगे अंगले पॉइंट की तरफ जो हमसे बोल रहा है कि सर ब्यापक बिसलेशन समस्ट्री अर्थिसास में ब्यापक बिसलेशन पर विसेस बल दिया जाता है इसमें सरकार की मौद्रिक एवं राजकोसिये नीतों के प्रवाव की बिवेचना की जाती है अब देखो जो सरकार ना दो तरह सरकार से नीतियां बनाती है एक होती है राजकोसिये नीती फिस्कल पॉलिसी राजकोसिये नीती जो होती है वो हमारी सरकार के द्वारा बनाई जाती है और दूसरी होती है मौद्रिक नीती मौद्रिक नीती जो है वो हमारी सेंट्रल बैंक मतलब की रिजर्व बैंक ऑफ इ तर्गत होगा ठीके जी चलिए फिर क्या है समूहित को प्रात्मित्ता समस्टी अर्थसास में बैक्ती की अपेच्छा समूह को अधिक ध्यान में रखा जाएगा स्वाभा विक्सी बात है क्योंकि यहां पर मैं इंडिविजियल लिकाईयों की बात करी नहीं रहूं बैक्ती समस्टी आंक्रों का समरग आंक्रों का अधियन कर रहा हूं इसलिए वेस्टी अर्थसास के आंक्रों को मैं क्या नहीं करूंगा तबज्जो नहीं दूंगा ध्यान रखेगा इस बात को चलिए जी फिर क्या है इसके बाद हमारे पास है प्रस पर निर्वरता यह बहुत महत गढ़ना करने के लिए मुझे बैक्ति इर्थ Granny जरूपड़ेगी तो हुआ क्या यहां पर कि समस्च्रे अर्थिसास्त्र पर समस्टी अर्थिसास्त्र पर ठीके अब मोद्द एसटी अर्थिसास् बढ़ें तो है वो प्रास को फ्लेक्ष्ट नहीं कर सकता है और यह देटा कहां मिलेगा जब मैं समरग अंखों को सम्स्टी अर्थ सास्त्र मिलेगा इस प्रकार जो वेस्ट धियर शास्त्र वह समस्टी के ऊपर निरभर करती है तो हम लिख रहे हैं वेस्टी अर्थे सास्त्र में साम में स्तर के परिवर्तनों का प्रभाव अन्यकाईयों पर नहीं पड़ता ठीक है नहीं पड़ेगा क्यों इंडिविज्वेल है वो आप अपनी मांग और आपूर्ती को ही परिवर्तन कर सकते हो बांकर पूरे बाजार जो है उसको एक साथ काम करना पड़ेगा बाजार में या तो हमें प्राइस कम करना है तो हमें सप्ला हमें मांग कम कर देनी चाहिए मांग कम होने से आपूर्ती ज्यादा होने से हमारी प्राइस कम हो सकती है क्योंकि जो डिजले प्राइट्रोल है उसकी कीमेत अभी बाजा के सामिस्तर में परिवर्दन हो जाते हैं ठीक है जी इस प्रकार समस्टियर्थ सा समूची अर्थवस्ता का पृतिनिधित्व करती है बिल्कुल इसका मतलब इसका संबंद संब्रग तथा औसद विवेचन से रहता है बैक्तिगत मदों से इसका कोई संबंद नहीं रहता है के के बाद हमारे पास क्या आता है स्लाइड में समस्ट्री अर्थसास का संबंध विरोजगार की समस्या आर्थिक उच्चा वाचन और आर्थिक व्रधि आधी से रहता है ठीक है जी बिलकुल बात सही है क्यों रहता है अब भी हमने देखा था कि ये समस्यां का समधान और बादक्ता के माद्यम से किया जाता है ये समस्यां उत्पन होगी अब बिरोजगार की समस्यां उत्पन कैसे होती है इस बात को समझे बिरोजगार की समस्यां जो उत्पन होती है वो हमारी मांग से होती है कुल मांग की बात कर रहे हैं समर्ग मांग की बात कर रहे हैं यदि कीनावी में जिसको हम इंगियो में एडी एक्रीड डिमांड यदि एक्रॉट मेंक अबी छेन रेक्शन को समझे यदि एकॉनामिमें एक्रॉटेत डिमांड कम हो जाती है अब क्योंकि डिमांड कम हो गई है तो जो हमारा VII ٹेकर था अब companies कळेगा करेंगे तो लोगों की क्या हो जीगी नौकरियां चली जाएंगी या रोजगार के नए अपसर जो है वो उपलब्द नहीं रहेंगे तो क्या होगा बेवरोजगारी की समस्या उत्पन हो जाएगी इस समस्या को ठीक करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा एग्रिगेट डिमांड को कड़ेगी लोगों के हाथों में पैसे देने पड़ेंगे हमें अब पैसे कैसे देंगे तो यह चक्र भी बन जाता है कि लोगों के पास पैसे नहीं है इसलिए उनकी पर्चेसिंग पापर नहीं होने से इंडिविजल डिमांड नहीं करने से अग्रेट डिमांड नहीं होने से अग्रेट सप्लाइए नहीं होने से बिरोजगारी की समस्य बढ़ रही और आदमी अगर बिरोजगार है तो फिर से उसकी इंकम उसके पास नहीं आ रही है इस चक्र को भी समझना पड़ेगा तो कई बार सरकार फिरी में स्कीम लेकिया यह आपने देखा होगा कोविट के दोरान 20,000,000,000 को का सरकार ने पैकेज आनाउंस किया था तो अब आपके हाथ में पैसा नहीं दिया सरकार ने किनी मादियू में उसे आपके पास पहुचा और आपकी पर्चेसिंग पावर बढ़ ही आपने डिमांड करना स्टार्ट किया जैसे आपने individual डिमांड ने स्टा वाचन और आर्थिक ब्रद्धी भी होगी बहुत सिंपल कॉंसेप्ट है ठीक है चलिए अब हम बात करेंगे समस्ट्री अर्थसास के बुनियादी मुद्दे अब बुनियादी मुद्दे में सबसे पहला मुद्दा आता है संतुलन कौन से संतुलन की बात कर रहे हैं को कुंसा वाला सर एडी एक्वल्स टू एएस करना है हमें एग्रेट डिमांड को बराबर करना एग्रेट सप्लाइगे सम्रग मांग जो है वो सम्रग उत्पादन या आपूर्ती के बराबर हो जाए यह कैसे संब्दा बैसे तो बोला जाता है यह कालपनिक इस्तिती है इस A-D is less than a-s और A-D equals to a-s जो है वो हमारी समस्ट्री अर्थसास का उद्देश है बनियादी मुद्दा है कि हमें यह प्राप करना है अब यह स्थियां बंती क्यों है सामानता जो हमारी विक्सित अर्थवस्ताएं होंगी तो उनमें यह स्थिती हमें देखने को मिल सकती है ल ठीका जी तो पहली समस्य हमें इस प्रकार दिखती है कि AD को हमें AS के बरावर करना है है अब दूसरी समस्य हमारे पास यहां पर कह लिखिए मज़़े दूसरा बुनियादी मुद्धा क्या है यह तो संतुलन हो गया मतल Culham इसकी बात कर रहे हैं ठीक है अब दूसरी बात के लिख रहे हैं क्योंकि हमारा domestic production जो है वो हमारे domestic consumption को meet out नहीं कर पा रहा है बाद समझ में आ रही है घरे लिए उत्पादन को बढ़ाना पड़ेगा क्योंकि लोगों को अपनी आवस्ताओं की पूर्ति करना है और किनको आवस्ताओं की पूर्ति करना जिनकी पास पैसा है अच्छी है तभी तो आपकी कुचर के लिए सोचने लगे थैं की थोड़ा सा बचा की रखें आने वाले समय में काम आहेगा क्योंकि लोगों की नौक्रियां जा रही थी तो उससे भी क्या होता हमारी पर पावर कम होती थे तो परचेशिक पावर की उपर ही आपकी डिमांडर है वी सबमानता निर्वर करेगी बात स्माझ में ठीक है तो देखते हैं कि लिखा है कि इसका आसे है अर्थ बैवस्ता मैं सम्रग मांग एवन समस्छा आपूर्ति में असंतुलनन है त demand कम होने से ये भी क्या हो जाएगा हमारा कुछ समय के बाद aggregate supply भी कम होना start हो जाएगा तीसरा काम हमें करना क्या है correction in this equilibrium अब देखो correction in this equilibrium कैसे करेंगे हम इसको समझेंगे तो this equilibrium तो दोनों ही इस्तिति है ये भी हमारा this equilibrium की इस्तिति है AD is greater than AS और दूसरी इस्तिति क्या है AD is less than AS ये भी क्या है मेरी this equilibrium की इस्तिति है दोनों ही इस्तितियां तो पहले में पहले हिस्तिति की बारे में बात कर रहा हूं अब मेरी demand क्या है ज्यादा है एग्रे डिमांड मेरी ज्यादा है तो दिमांड को कम करने के लिए क्या कर나 मुझे लोगों की purchasing power कम करना अब purchasing power कम करने के मेरे पास ने दो तरीके हो सकते हैं अच्शा बच्चों की दिमाग में कुछ लोगी दिमाग में यह आ रहा होगा कि सिर्प्लाइ को क्यों नहीं बढ़ा ह रहा हो हम इस कि क्योंकि यहां पर हमारी मानेता है की जितनी supply हो सकती थी संसाधनों का अधिक्तम उपयोग करते हुए अनुकूलतम उपयोग करते हुए सारे संसाधनों को लगाते हुए हम जितना production कर सकते थे उतना कर लिया उसके बाद भी डिमांड अगर उपर जा रहा है तब वो एग्रीड डिमांड बनता है। ऐसा नहीं है कि यहां पर एकनॉमी जो है वो अपने संसादों को परियोग नहीं कर रही। यहां संसादों का पूर्णता पूर्योग हो गया ऐसी मानता है। मना इसके उपर supply नहीं बढ़ सकती, simple, ठीक है, तो AD, अब दो तरीके होते हैं, क्या, दो तरीके नीतियां होती है, हमने पढ़ा था भी, राजकोसिय नीति, सरकार बनाएगी, और दूसरी होती है, मौधरिक नीति, मौधरिक नीति और राजकोसिय नीतिय की माध्यम से, हम क्य को और बढ़ाएंगे, जैसे बस तुम महेंगी हो, तो demand कम कर सके आदमी, और दूसरा क्या करेंगे, सरकार अपने खर्चे कम कर देगी, क्यों कुछ सरकार जो खर्चा करती, वो भी economy में क्या करता है, demand को create करता, तो सरकार अपने खर्चे कम करेगी, दो तरीके हो गए, अब कि purchasing power कम हो जाएगी, लोन देना कम कर देगी, बैंक, यहाँ पर ठीक है, तो इस तरह के से वो demand को कम करेंगे, demand को कम करने से हमारे पास equilibrium maintain हो जाएगा, अब बात करेंगे, दूसरी स्थिति की, अब दूसरी स्थिति में क्या कर लो सर, supply को कम कर लो, हाँ, बहुत बढ़ी है ब पड़ेगा, या उनमें हमें production का level नीचे लेके आना पड़ेगा, capacity के नीचे जाना पड़ेगा, और जब हम नीचे जाएंगे, तो लोगों को हमें बाहर निखाना पड़ेगा, लोग बिरोजगार हो जाएंगे, रोजगार के अफसर कम हो जाएंगे, इस तरह यह करना नु तो सरकार अपना खर्चा बढ़ा देगी, tax rate कम कर देगी, goods and services को उपर, जिससे की सस्थे हो जाएंगे, तो लोग demand कर सकते, और आरगे क्या करेगी, मौधरिक नीती के माध्यम से, लोगों के पास, पैसे की मात्रा बढ़ाएगी, liquidity बढ़ाएगी, और liquidity बढ़ाने से, आपक समझना चाहिए, बाट ठीक है जी, यहां तक, अब हम बात करेंगे, समस्टी और सस के मुद्दों पर पृतिपादित विविन सिद्धान्थ, मतलब की, various theories on the basis of issues of macro economics, आय तथा रोजगार का सिद्धान्थ, अब इसमें करते क्या है हम, इसमें इस बात का dissertation किया जाता है, कि अर्थवस्ता में संतूलन कैसे लाया जाए, ठीक है जी, अर्थवस्ता में संतूलन कैसे लाया जाए, अभी से इसका सब टॉपिक बनेगा, मैं आपको बार बार बता था ना, कि जब ये इस्तिती होती है, ये इस्तिती तो हमारी क्या है, कालपनिक इस्तिती है, और ये हम अब यह दोनों किस्तितियों में हम क्या करना है आये वाइंवरोजगार की तेमन को बढ़ाना पड़ेगा फिर क्या है असंतुलन की समस्य संबंदी समस्य सिद्दान्थ अर्थवस्ता में ब्याप्त असंतुलन की समस्य जैसे मुद्रा प्रसार तथा मुद्रा संकुचन संबंदी समस्य आधिक विस्ट्रेशन करने के लिए सिद्दान्थ ठीक है तो ये मुद मुदरा प्रसार है पहली इस्तिति मुदरा संकुचन मतलब क्या महला उल्टा है यहां पर चीजें ही हो लूऋ तो यह दो मुद्ध्य हो गए इसके बाद तीसरा क्या है मौद्रिक नीती इवं बित्य नीती संबंदी सिद्धांत तो मौद्रिक नीतियों का निर्धारन किसके उपर होता है कि एकनोमी में डिमांड और सप्लाइ पक्ष कैसे काम कर रहे हैं उसके अकॉडिंगली हमारा क्या होता है मौद्रिक नीतियां इवं बित्य नीतियों का कि अधियों होता कि किस प्रकार रखना है इन में अर्थवस्ता में ब्याफ्त असंतुलन दूर करने के लिए मुद्रा परसार तथा मुद्रा संकुचन संबंदी समस्या के निवारन के लिए मौद्रिक नीती एवं बित्य नीति आधिक निर्मार किया जाता है अभी मैंने आपको बताए तो जसके पहले वाले स्राइड में कि राजकोसे नीती सरकार बनाएगी और मौदरिक नीती आर्वी बनाएगी वह इस बात को ध्यान में लगते हो बनाएगी कि बाजार में महाई है या मुद्रा संकुचन की स्तिती है इन दोनों ही स्तिती में सरका चैन का सिद्धानत और असंतुलन अर्थवस्ता में सैन्तुलन मुद्र संकुचन क्योंकि यह उसी का अंग बने कैसे दोबारा रिपीट वह रहाएं अर्थवस्ता में निरमित असंत रिणा स्तित तो पर प्तिसक्शं को पूर्टिवस साख बैपारिक बैंकों दोरा साख निर्मारण पर बेर जाएगा मतलब की मुद्रा को हमें क्या करना है लीक्विडिटी जो है तरलता जिसको हम बोलते हैं अच्छा लेक्विडिटी समझ लीजिए कि लोगों के पात क्यास की अप्लब्दता कितनी है आपके पासλά ज़्वाज़ा नगद उपलब्द होगा आपकी पर्चेसिंग पावर उतनी ही ज़्यादा होगी यदि आपके पास कम कैस होता तो आपके क्रैस सक्ती कम हो जाती है और उसको नियंतृत किया जाता है आरिवाई के दौरा मौद्रिक नीतियों के माध्यम से वो आरिवाई क्या है आहिए जाता है आध किसके माध्यम से अपनी मौद्रिक नीदियों के माध्यम से ठीक है तो यह बात हो जाती है फिर हमारे पास क्या आता है बित्य निधी fiscal policies उस इसकल पॉलिसी सरकार और यह सरकारी बजट के समय when बनाई जाती है जरूरत पड़नने पर बीच में भी बनाये जा सकता है उसका निर्दारन भी बेंदार निर्दान किया जाता है अब तो यदि हमने अपने मुद्रा की मांग विदेशी बाजार में बना ली तो हमारा मुद्रा का मूल जो है वो बढ़ जाएगा और यदि हमारी मांग नहीं है तो मुद्रा का मूल जो है वो कम हो जाएगा जैसा कि आज के समय में हमें होते हुए दिख रहा है ठीक है अब आता है कि वेस्टी अर्थसास और समस्टी अर्थ की आप परस परिक निर्वरता दोनों साखाएं अलग लें लेकिन निर्वर होती है एक दूसरी को पर इंटेडेपेंडेंट कहा जाता है इनको किस प्रकार इंटेडेपेंडेंडेंट है एक बार देखते हैं वेस्टी अर्थ सास वा समस्टी अर्थ सास आर्थिक विस्टेशन की अलग-अलग साखाएं हैं इनका छेतर भी विन्ने विन्ने होता है किन्तु बास्तों में आर्थिक विस्टेशन की ये दोनों साखाएं एक दूसरे की ब्रोधी नहीं होती है बरन पूरक होती हैं दोनों एक दूसरे पर निर्वर हैं एक की सीमा हैं बाद दूसरे की सीमा होता था दोस से दूर हो जाते हैं आर्थिक बिस्टेशन की इन दोनों साखाओं की पारसपरतिक निर्वरता निम्नांग के तथ्यों से इसपस्ट हो जाती है देख लेते हैं कौन वापड़ को लेना पढ़े हरे दॉद गैदि मुझे सम्ध मांगत मांग जानकारी होना जरूर है यह यदि मुझे रस्ट ऑय को जाना है तो मुझे बैप्टिकत आई की जानकारी होना बहुत जरूर हिसलिए है लिखा है समस्ट्री अर्थसास का वेस्ट्री अर्थसास से घनिस संबंद है अर्थात समस्ट्री अर्थसास के लिए वेस्ट्री अर्थसास की अवसकता निम्न कारणों से होती है तो पहला कारण हमारे पास क्या है समफून अथवस्ता को समझने तब उसके संबंद में नीतियों का निर्दारन करने के लिए बेक्तिकरत एकाईयों के सही जानकरी प्राप नहीं कर लेते तब तक समस्ट्री आर्थिक निसकर्स सही नहीं होंगे इसलिए कहा जाता है कि वेस्टी अर्थसास समस्टी अर्थसास की आधार सिला है डेटा आपको कहां से मिल रहा है वेस्टी से मिल रहा है उदारन के लिए जिस प्रकार बैक्तियों के मेल से समाज बनता है उसी प्रकार फर्मों के मेल से उद्योग बनता है और उद्योगों के मेल से अर्थवस्ता का निर्मार होता है अतियव संपून अर्थवस्ता को समझने के लिए सभी ब्यक्तिकत एकाईयों की जानकारी होना जरूरी है इसे लिए हम क्या बोल रहे हैं जो समस्ट्री अर्थसास से वो वेस्ट्री अर्थसास के ऊपर निर्भर है ठीक है जी ये पहला कारण था इसके बाद दूसरा कारण है अर्थवस्ता की सही जानकारी के लिए उन सिद्धान्तों का ग्यान आवस्थक है जो बैक्तियों परिवारों फर्मों के बैवार पर प्रभाव डालते हैं सब्सक्राइब करें तब मुझे जब बैक्ति के बैबार के इस नहीं कर सकते हैं तो उद्याहूं कि वारे में का समझ सकता हूं। इसलिए क्या बोल रहे हैं लिए सब्सक्राइब की जानकारी ओना आपके लिए महनक्र 댄 girls की brown यह चीज में आपको भी स्पस्ट कर देता हूं कि आपको समस्टी अर्थिसास अच्छे से पढ़ना है ना तो वेस्टी अर्थिसास अच्छे से आना चाहिए आपको यदि आपको वेस्टी अर्थिसास में कहीं कन्फूजन रह जाता है तो वो समस्टी अर्थिसास में आपको बस्तों की मांग बढ़ाई जा रही है तो सामाने ताहिया कहा जाएगा कि फ़र्म है उत्पादन बढ़ाएंगी किन्तु जिन फ़र्मों की उत्पादन लागत बढ़ रही होगी उन फ़र्मों के लिए उची कीमतों पर उत्पाद को बढ़ाना आसान बात नहीं है इसी परक अभी तक हमने देखा तीनों ही कारणों में कि जो बैक्तिकत कारणों से हमारे समस्ट्री अर्थिसास में परिवर्तन आ रहा है इसलिए हमने क्या बोला कि समस्ट्री अर्थिसास जो है वह वैस्ट्री अर्थिसास पर निर्वर करती है अब दूसरी है वैस्ट्री आर्थिक व किसा होती है उसी प्रकार वैस्ट्री आर्थिक बिस्ट्रेशन में समस्ट्री आर्थिक बिस्ट्रेशन भी आवस्थ होते हैं अब किस प्रकार आवस्थ होते हैं देखते हैं पहला साधनों के पारेसरमिक के निर्धारन की समस्या प्रहे एक बैक्तिकत उत्पादन के सामने यह समस्या होती है कि वह साधनों के पारेसरमिक का निर्धारन कैसे करे एक उत्पादक अपने साधनों के परस्विका निरदाना अपनी aspiration की सामर्थ के अनुसार नहीं कर सकता, उसे इसके लिए अन्य संबंदित बातों को ध्यान में रखना होगा मतलब समस्या क्या है कि यदि मुझे किसी बस्तू की उत्पादन के जो साधन होते हैं पूजी भूमी स्रम एवं उध्मी अब इनकी मुझे क्या करनी है लागत निर्धारद करनी है तो बैक्तिगत one to one पे तो नहीं हो सकता है इसके लिए तो मुझे क्या चाहिए समंत आंकड़े चाहिए तो इनकी कीमित हैं उत्पादन के संसाधनों की कीमित हैं हम बोलेंगे उसको कौन निर्धारित करेगा समस्टी अर्थसास निर्धारित करेगा बाजार में उप्रबता क के अनुसार कीमित हैं जो है वो निर्धारित होंगी इसलिए समस्टी अर्थसास जो है वो वेस्टी अर्थसास पर आधारित होती है उधारन के लिए एक फर्म के साधन के पारिसर्मिक का संबंद अन्यस्तानिये फर्मों के साधनों के पारिसर्मिक के संबंद रखता है यह के बाद आता है हमारे पास दूसरा बिक्रे के निर्धारण की समस्या कोई फिर्म अपना कितना माल बेच पाई या केवल उस फिर्म दोरा उत्पाद बस्तु की कीमत पर नहीं करता बाजार बताएगा ना कितना अब जाने के लिए मुझे कहां पर जाना पड़ेगा समस्टी सास में पढ़ेगा कीमत सितर में उन्चा है कि मतलब महई चल रही है कि एभी अर्थ 2025 की इसsilक होने पर यह समाज कि सकती हूं ची होती हे तो विकरी अधिक हो सकती है थीक है तो दो कारण हुमने देखे कि किस प्रकार जो वैस्टी अर्थसास्ट्र है वो संस्टी पर निर्वर करती है तीसरा उतपादन की मात्रा के निर्धारन की समस्या तो ये हमें कहां दृत चलता है डिमांड से अभी देखा न आपने aggregate demand, aggregate demand कम है कि जदा है, accordingly मैं कै करूँगा, अपना production decide करूँगा, ठीक है जी, तो क्या लिखा है, फर्म को अपने उत्पादन की मातरा निश्यत करते समय समाज की संपून मांग, समाज की क्रै सकती, रोजगार इस्तर तथा आय इस्तर जैसी बातों का भी ध्यान रखना होगा, इस प्रकार वेस्टी आर्थिक विस्टेशन के लिए समस्टी आर्थिक विस्टेशन का सहारा लेना पड़ता है, उसके बिना हम Westy नहीं पढ़ सकते हैं समस्थी की विन समस्थी की विन समस्थी नहीं पढ़ सकते अब तीसरी important चीजह जो हमें बताता है Westy तता समस्थी ब्रोधावास Micro-Macro-Paradox अब ब्रोधावास मतलब क्या होता है कि सर दो बाते हैं दो सही बाते हैं सकती है तो समझते हैं पहले फिर इसको उधारन देखेंगे इसका आसे यह है कि एक कार जो एक बक्ति के लिए लाबदायक है वह समूची अर्थवस्ता के लिए हानिकारक भी हो सकता है और समूची अर्थवस्ता के लिए जो लाबदायक है वह एक बक्ति के लिए हानिकारक भ रुब पर आपके लिए बहुत अच्छी वाद है कि आपके बहुत सारा पैसा है, लेकिन यह बात, समूझी अर्थ्वस्ता के लिए, समाच के लिए, अच्छी बात नहीं है, क्योंकि वो पैसा circulation के बाहर चला गया है उस पैसे का अर्थव्यस्ता में सर्कुलेशन होना बहुत जरूरी है तो वाद ठीक नहीं है तो अब यह बात वेस्टिक लिए ठीक रही लेकिन समस्टे के लिए ठीक नहीं रही इसको हम बोलते हैं समूची अर्थवस्ता को नुकसान होगा देखो बचत करना अच्छी बात है लेकिन हम बचत को क्या बोलते हैं निवेस कीजिए इसलिए आपके पास अगर सेविंग्स है तो आप उसको इन्वेस्ट कीजिए इन्वेस्ट नहीं करें तो अर्थवस्ता से बाहर पैसा आपके वो बढ़ रहा है और ना ही आपकी अर्थवस्ता के लिए उपयोगी है क्योंकि सब लोग बचाने लग जाएंगे तो मांग जो है आर्टोमेटिक सवावेक रूप से मांग कम हो जाएगी और समरग मांग कम होने से अभी हमने देखा है क्या होता है धिरे-धिरे सप्लाय कम कम होती सप्लाय कम होने से रोजगार कं होता है फिर से इनकम कम होती है जो अर्थ वस्ता के तीक बात बिल्कुल भी नहीं है इसको हम बोलते हैं माइक्रो मैक्रो पेरे डॉक्स निसकर्स वैस्टी एर्थसास तथा समस्टी एर्थसास दोनों एक dues पूरक हैं परस्परस पूरक हैं बरोदी नहीं है समझ्टि अर्थसास का मैं परस्पर कोई नहीं है यह दोनों आत Gardens आवस्थ हैं एक om समस्ते हैं और दूसरे से अन्विग हैं तो आप अर्द सिक्षत ही रहेंगे इसलिए आपको वेस्टी अर्थिसास की सीरीज पूरी करेंगे पहले हम फिर हम समस्ती अर्थिसास की सीरीज पूरी करेंगे ठीक है जी ध्यान रखना है इस बात का हम वेस्टी अर्थिसास के ओए पहुंचने के लिए समस्टी अर्षास की समस्य का समाधान वेस्टी & सعस्त के लिए थी कही ऑंपे यो और लेगन समस्या का समाधान तो आपकी ही साखा में आपको मिलेगा वेस्टी का वेस्टी में और समस्टी का समस्टी में उम्मीद करता हूँ और आसा है मुझे कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा इसके अलाबा अतियंत महत्पूर्ण जानकारी आपके लिए यह है और आप जानते भी हैं कि Magnet Brains जो आपको निसुल्क सिक्षा के लिए सभी विसे के विसेवार वीडियो पूरा पाठिकरम निसुल्क में उप्लब्द करवाता है हमारे वीडियो यूट्यूब पर उप्लब्द होते हैं ठीक है यह हमारे टॉप कोर्स की जानकार यहां पर है हम सीवी सी इंग्लिस मीडियम हिंदी मीडियम में आपको सारे सब्जेक्स के लिए विसेवार वीडियो पूरा करवाते हैं spoken English, UT, NTAC, Olympiad के लिए भी उप्लब्द होते हैं हमारे वीडियो आपके लिए फिर इसके लावा हम Central Board और State Board को भी cover कर रहे हैं तो वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद